तो आज मैं आप लोग को लेकर के आ गई हूँ अपनी छत के garden पे और ये देखिए मैंने अपने गमले में उगाया है रोपा भाजी, जिसे कहीं कहीं पर Kanta sag भी कहा जाता है। आपके साइड पर इस भाजी को क्या क्या कर बुलाया जाता है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये जो भाजी होती है ये ना अपने आप ही हो जाती है, इसे उगाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब भी देखिएगा ना, खास करके बरसात के मौसम में तो बहुत ही ज़्यादा पाई जाती है। खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और बनाने में बहुत ज़्यादा इजी होती है। फ़ायदे भी बहुत सारे हैं इसके। तो आज इसको हम बनाने वाले हैं, तो छत पर आ गई हूँ और इसे मैं कटिंग कर रही हूँ। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ नेहा अम्बस और मेरे channel tasty food with Neha में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अभी ये देखिए मैंने सारी भाजियों को काट लिया है और ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ ना, इसके ऊपर ये है फूल। यही फूल जो होते हैं ना, वो सूखने के बाद झड़ जाते हैं अपने आप ही और फिर अपने आप ही सारे वापस से पौधे बन जाते हैं। तो ये देखिए अभी यहाँ पे सारी भाजियों को तोड़ करके लाई हूँ और अब इनको पत्तियों को निकाल करके जो मोटी डंठल होती है ना, उन्हें काट करके हटा दिया है मैंने और सारी पत्तियों को अभी इकट्ठा करके मैं इसे बिल्कुल बारीक छोटा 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 काटते जाऊंगी। इस भाजी को बनाने के लिए एक बात का और ध्यान देना पड़ता है कि जब भी हम इस भाजी को तोड़ते हैं तो इस भाजी की भी दो वैरायटी होती है। एक भाजी में तो बिल्कुल भी कांटे नहीं होते हैं, लेकिन एक भाजी जो होती है ना, इसी के तरीके की दिखती है, लेकिन उसमें ना कांटे होते हैं और ऐसे कांटे होते हैं कि अगर आपने ध्यान नहीं दिया ना, फिर तो समझ लीजिए आपका हाथ बिल्कुल कट जाएगा। तो इस वजह से अक्सर देख करके हमको भाजियों को तोड़ना पड़ता है। मेरे यहाँ तो वैसे बिना कांटे वाले भाजी हुए हैं जिनको मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पे सारे भाजियों को मैंने काट लिया है और अभी एक बर्तन में निकाल ले रही हूँ इसको। और आप देख सकते हैं मैंने कितना बारीकी से काटा है। जितना छोटा जितना बारीक आप इसको काटिएगा ना, उतना ही जल्दी ये पकता है और बहुत ही अच्छा बनता है। अभी यहाँ पे पानी से हमेशा ध्यान दीजिएगा, जब भी भाजियों को आप धोएं तो अक्सर चार पांच बार पानी से ज़रूर धोएं। वैसे तो बरसात के मौसम में भाजी हम नहीं खाते हैं, लेकिन ये तो हमारे छत पे हुआ है, हमारे घर पे हुआ है, हमें पता है कि ये कौन सी भाजी है, तो बिल्कुल हम इसको खाएंगे भाई, इसको बिल्कुल नहीं फेंकेंगे। लेकिन हाँ, मार्केट से हम भाजी बरसात के टाइम पे खरीद करके नहीं लाते हैं। अब यहाँ पे ये देखिए, जब सारे भाजियों को मैंने धो लिया तो सबका बनाने का तरीका अलग-अलग है। मैंने यहाँ पे इसे बनाया है, थोड़ा सा सरसों का तेल डाला, उसमें तीन से चार लहसुन की कलियाँ डाली हैं छील के हटा करके, उसके बाद सारी भाजियों को डाल दिया। ऊपर से मैंने थोड़ा सा जो देसी चना होता है ना, वो चना डाला, जिसे काला चना भी कहा जाता है, वो चना। उसके बाद फिर प्याज काट के डाल दिया एक मीडियम साइज़ का, ऐसी भूंज के नहीं कच्चा डाला है। उसके बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा स्वाद के अनुसार नमक, ये मैंने थोड़ा सा बाद में डाला था। उसके बाद इसको डाल करके इसमें ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस फिर क्या है, फिर आप इसको ढक दीजिए, पानी अपने आप ही भाजी सारा छोड़ देता है। और फिर स्लो फ्लेम पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको इसको ढक करके पकाना है, तो चने भी अच्छे से पक जाएंगे और भाजी भी अच्छे से गल जाएगी। देखिए वीडियो में आपको दिख रहा है ना, बहुत ही टेस्टी दिख रहा है ना, बना भी बहुत ही अच्छा था। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो like share subscribe करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.